हेलो फ्रेंड्स, IIT Delhi में एडमिशन लेने के लिए 2024 में आप सभी को कितनी रैंक चाहिए जेई एडवांस में डिटेल में बताऊंगा मैं आप सबकी कैटेगरीज की, चाहे जनरल हो गए, EWS, OBC, SC, ST, PWD, female candidates के लिए भी बात करेंगे, जेंडर न्यूट्रल के लिए भी बात करेंगे, सबके लिए। और मैं यहाँ पर सभी ब्रांचेज और प्रोग्राम्स की बताऊंगा क्या कट ऑफ रहने वाली है 2024 में। मतलब कि किसी एक कंप्यूटर साइंस या किसी पर्टिकुलर ब्रांच की बात नहीं करेंगे, जितने भी ब्रांचेज हैं, चाहे बीटेक के सभी ब्रांचेज हो गए, डुअल डिग्री के सभी ब्रांचेज हो गए या फिर बैचलर ऑफ साइंस के हो गए। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर देखो मैं आपको क्या क्या बताऊंगा, देख सकते हो। सबसे पहले बायोटेक्नोलॉजी एंड बायोकेमिकल की बात करें, कोटा यानी कि एआई है यहाँ पर, मतलब ऑल इंडिया। एनआईटी होता तो एचएस या ओएस लिखा रहता, होम स्टेट या other state. Seat type open यानी कि जनरल, और जो क्लोजिंग रैंक है लास्ट में वही हमारी कट ऑफ होने वाली है 2024 में जेई एडवांस कट ऑफ। मतलब कि इतनी ही रैंक आपको टारगेट करनी है, आपका 100% एडमिशन हो जाएगा। फीमेल को 9291, EWS 925, female EWS female 2400, OBC OBC female, SC SC female, ST और एसटी फीमेल। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है बीटेक इन केमिकल इंजीनियरिंग, इसकी कट ऑफ थोड़ी हाई है बायोटेक से 2361 एंड फीमेल के लिए 5400, क्योंकि ये थोड़ी सी बेटर ब्रांच है, मतलब स्कोप इसका बेटर है, कोई ब्रांच अच्छी या ख़राब नहीं होती। एंड यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो जिस भी ब्रांच या कैटेगरी का देखना चाहते हो। अब यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है B BTech MTech chemical में है, dual degree 5 year programme है। जनरल के लिए 3996, देखो कितना, वो भी केमिकल था जो अभी बताया मैंने, बट वो बीटेक में था, बट इसकी कट ऑफ बहुत लो है। सो अगर आपको ये भी मिलता है, अगर डुअल डिग्री मिलती है किसी ब्रांच में तो आप ले सकते हो, वो भी बहुत सही होती है। बाकी IIT Delhi की क्या ही तारीफ करें, one of the best IIT है, one of the best engineering college है इंडिया में, मतलब इससे अच्छा अब क्या ही है। नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है सिविल इंजीनियरिंग। इसके लिए देखो आपको जेई एडवांस में 4237, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स हैं, एक्यूरेट नहीं होंगे, इसके आपको एक आइडिया लग रहा है कि कितना रैंक रैंक आपको टारगेट करना है। और अगर आपको रैंक अलॉट हो गया है, मतलब कि आपको स्कोर कार्ड पता चल गया है, तो आपको ये आइडिया लग रहा होगा आपकी कौन सी ब्रांच मिलेगी आपको, मतलब अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो तो। और अब बात करते हैं कंप्यूटर साइंस का, तो सब बहुत ही ज़्यादा, मतलब सबसे ज़्यादा हाई कट ऑफ इसी की रहती है, 115। अगर यार देखो सेफ साइड के लिए टॉप 100 में आपको रहना पड़ेगा, मतलब ये ऊपर नीचे होती रहती हैं कट ऑफ्स। अब देखो जेई एडवांस के थ्रू एडमिशन होता है इसमें, जेई मेंस के थ्रू एडमिशन नहीं होता IIT में। बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स मैंने देखा है जो बोलते हैं जेई मेंस की क्या कट ऑफ जाएगी IIT की, सो जेई एडवांस की जाती है, मेंस की नहीं जाती। अब सीएस का डुअल डिग्री अगर आपको मिल रहा है, बीटेक नहीं मिल रहा है, तो आप बिल्कुल ले लो यार, बहुत सही है। ये 185 इसकी कट ऑफ है, देखो इसकी थोड़ी लो है। अब मतलब नॉर्मल बीटेक से जो होता है ना डुअल डिग्री का कट ऑफ लो रहता है।
अब इंपॉर्टेंट एक डाउट आता है कि कैटेगरीज को इतनी मतलब हाई कट ऑफ क्यों है जनरल के अकॉर्डिंग, इससे अच्छा हम जनरल ही क्यों ना करवा लें। तो देखो कैटेगरीज में कैटेगरी रैंक कट ऑफ्स होती हैं, जैसे कि एग्जांपल देके बताता हूँ। इलेक्ट्रिकल की देखो जनरल के लिए ओपन के लिए 576 आपको लानी है, अप्रोक्स 500 के अंडर रहोगे तो सेफ साइड रहेगा। ईडब्ल्यूएस को 150 चाहिए, तो सोचो यार ये तो बहुत हाई हो गई जनरल से भी। तो देखो ईडब्ल्यूएस में सिर्फ ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स ही काउंट होंगे, उसमें जनरल नहीं है, तो आपको आपकी कैटेगरी का बेनिफिट मिल रहा है, बिल्कुल मिलेगा, हमेशा मिलेगा। बाकी आप यहाँ पर सब अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो, वीडियो फास्ट लग रही है तो स्लो करके भी देख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है electrical engineering power and automation, BTech में है 792, काफ़ी सही ब्रांच है। अगर आपको नॉर्मल इलेक्ट्रिकल नहीं मिलता तो इस इलेक्ट्रिकल पे आ जाओ। I think dual degree भी होना चाहिए इसके इलेक्ट्रिकल में। सो देखते हैं इसके बाद होगा आई थिंक, अगर नहीं होगा तो पता चल ही जाएगा अभी। सो, यहाँ पर जो नेक्स्ट हमारी ब्रांच है वो एनर्जी है। इलेक्ट्रिकल का डुअल यहाँ पर नहीं, नहीं दिया हुआ है। एनर्जी इंजीनियरिंग की बात करें तो 2785 है। देखो इसकी कट ऑफ लो है बट बायोटेक से हाई है। तो अगर आपको नहीं पता कौन सी ब्रांच कैसी है, हमें कौन सी ब्रांच लेनी चाहिए, तो आप एक बार ये कट ऑफ देख के अंदाज़ा लगा सकते हो। जिसकी कट ऑफ हाई है समझ जाओ वो ब्रांच काफ़ी अच्छी है, जैसे कि कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिकल, ये सब। जैसे लोअर बायोटेक हो गया, मेटलर्जी हो गया, तो या आप खुद समझ जाओ कट ऑफ देख के। नेक्स्ट यहाँ पर इंजीनियरिंग एंड कंप्यूटेशनल मैकेनिक्स है बीटेक में 1160 इसके मतलब 1100 तक रखना सेफ साइड के लिए। बाकी यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। और सिर्फ IIT Delhi की ही नहीं, कल से मैंने ये वीडियोस स्टार्ट कर दी हैं जिसके अंदर मैं सभी IITs, NITs, triple ITs, GFTI की कट ऑफ्स बताऊंगा क्या रहने वाली हैं 2024 में, कितनी रैंक आपको लानी है ताकि आपका 100% एडमिशन हो जाए। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है इंजीनियरिंग फिजिक्स। यहाँ पर देख सकते, अब यहाँ पर इंजीनियरिंग फिजिक्स की देख सकते हो आप सब, मतलब काफ़ी हाई कट ऑफ रहती हैं। और IIT बॉम्बे की कल मैंने बता दी थी डिटेल में क्या रहने वाली हैं cut off, expected cut off, कितना रैंक आपको चाहिए होगा एडमिशन के लिए, तो जाकर देख लेना अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो। यहाँ पर मटेरियल्स इंजीनियरिंग की बात करें तो जनरल को 4000 के अराउंड रैंक चाहिए होगी जेई एडवांस, और फीमेल जनरल को देख सकते हो 9000, तो डबल से भी ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस देखने के लिए मिल रहा है जेंडर न्यूट्रल और फीमेल में, तो यार बेनिफिट तो आपको मिलेगा ही। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट ब्रांच है ये यार आप सीएस के बाद रखो इसको, मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग, जो कि बीटेक में है, बहुत ही ज़्यादा सही ब्रांच है। इसकी कट ऑफ देखो आप 350, अंडर 300 मतलब टॉप 300 में आपको रैंक लेकर आनी है सेफ साइड के लिए अगर आपको ये ब्रांच चाहिए तो, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छी ब्रांच है ये। और आप यहाँ पर अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो, ये सारी कैटेगरी रैंक कट ऑफ्स हैं।
अब यहाँ पर बात करते हैं, इसका भी डुअल डिग्री है जो कि सही चीज़ है। अगर आपको बीटेक नहीं मिलता, थोड़े से रैंक से रह जाता है, तो डुअल डिग्री की तरफ जा सकते हो। 429, 400 के अराउंड सेफ साइड आप रखो, मतलब थोड़ा बेटर रैंक रखो ताकि आप एक सेफ साइड रहे। और अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो, आपके पास रैंक आ चुकी है, तो आपको आइडिया लग रहा होगा कि आपको IIT delhi में कौन सी ब्रांच मिल रही है। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है BTech in mechanical engineering. General के लिए 1757, पी डब्ल्यू फीमेल के लिए 4000, P W D forty seven, E W S three seventy four, female, E W D, E W S P W D, O B C, O B C female, O B C P W D, S C, S C female, S T और एस टी फीमेल। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट ब्रांच है वो है प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, जो कि ये भी बीटेक में है और इसके लिए 3200 के अराउंड चाहिए होगी और ये राउंड वन के लिए है और लास्ट राउंड में भी इतनी ही कट ऑफ रहेगी आपकी, कोई चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेगा फर्स्ट राउंड से लेकर राउंड लास्ट राउंड तक, क्योंकि यार चेंजेस तभी देखने के लिए मिलती है जब कोई स्किप करता है, मतलब वैकेंट हो जाती है वो सीट। बट यहाँ से कौन स्किप करेगा, IIT delhi से कौन वैकेंट रखेगा अपनी सीट को। अगर सोचो IIT बॉम्बे में अगर किसी को जाना हो तो वहाँ ऑलरेडी सीट फुल है, वहाँ वैकेंसी नहीं आने वाली, तो कोई अपना अपग्रेड भी नहीं करवा सकता, समझ रहे हो। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी बीटेक में 6100 एंड फीमेल 10,958। इसकी कट ऑफ काफ़ी लो जाती है। अगर आपको IIT delhi ही चाहिए तो आप यहाँ पर ये ब्रांच देख सकते हो, और भी ऑप्शंस हैं आपके पास। एंड यहाँ पर हमारी सारी ब्रांचेस कंप्लीट हो जाती है। वीडियो पसंद आई या इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि मैं, मैंने कल से स्टार्ट कर दी है सभी I I Ts, N I Ts, triple I Ts, G F T I की कट ऑफ्स करूंगा फर्स्ट राउंड और लास्ट राउंड के लिए क्या रहने वाली हैं जेई मेंस और जेई एडवांस की। सो बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो इसीलिए। और सिर्फ कट ऑफ्स ही नहीं, placements, fees structure, admission process, ranking, reviews, इन सब पे वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ। सो मिलते हैं कल की एक और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।